नमस्कार, स्वागत है आपका जनता जंक्शन के शो ई तS आम बात हैय में, और मैं हूं आपके साथ सृष्टि श्रीवास्तव। इस शो में हम आपको रोज के सारे रेप केसेस के बारे में बताएंगे, क्योंकि आपको जानना बहुत जरूरी हो गया है कि हमारे देश में महिलाओं का क्या हाल है। तो हाथ में चाय की कप उठा लीजिए और ये सारे केसेस सुनिए। यूपी में एक 50 साल की औरत के साथ रेप हुआ। वो महिला मंदिर जाने के लिए अपने गांव से निकली थी, जिसके बाद महिला का शव मिला संदिग्ध परिस्थितियों में। पुलिस ने जब इस मामले की जांच की और पोस्टमार्टम रिपोर्ट सामने आया तो पता चला कि महिला के साथ गैंग रेप हुआ था। पोस्टमार्टम रिपोर्ट के मुताबिक महिला के गुप्तांग पर चोट आई थी और महिला का पैर भी फ्रैक्चर था, और साथ ही महिला के साथ जबरदस्ती किए जाने का भी सबूत मिला है। परिजनों ने बताया कि देर रात महिला के शव को मंदिर के महंत और अन्य दो लोग घर पर पहुंचाए थे और ये कहकर गए थे कि मंदिर से आते वक्त महिला कुएं में गिर गई थी, उसे निकाला गया तो मृत मिली। हालांकि परिजनों ने पुलिस से रेप और हत्या की शिकायत की है। जो लोग महिला के शव को छोड़ने आए थे उन पर भी आरोप लगाया गया है। पुलिस ने गैंग रेप और हत्या का मामला दर्ज किया है और 3 लोगों का नाम भी लिया गया है। इस मामले को लेकर कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी ने भी सवाल खड़े किए हैं। प्रियंका ने ट्वीट कर लिखा है कि सरकारी तंत्र में शुरुआती फरियादी की नहीं सुनी, सरकार ने अफसरों को बचाया और आवाज को दबाया, और यहाँ भी थानेदार ने फरियादी की नहीं सुनी। महिला की सुरक्षा पर यूपी सरकार की नीयत में खोट है। मध्य प्रदेश में एक बलात्कारी जेल से जमानत पर बाहर आया और फिर उसने एक 35 साल की विधवा महिला के साथ रेप किया। महिला का कहना है कि रात को 11:30 बजे वो अपने घर में सो रही थी। वो अपने घर में अकेले रहती थी। तभी अचानक सेमड़ा गांव का रहने वाला आरोपी जबरदस्ती उसके घर में घुस आया और 3 घंटे तक उसके साथ रेप करता रहा। महिला 3 घंटे तक खुद को बचाने की कोशिश में चिल्लाती रही, खुद को बचाने की भी कोशिश की, लेकिन आरोपी उसके साथ जबरदस्ती करता रहा और उसे कोई बचाने के लिए भी नहीं आया। आरोपी ने रेप करने के बाद धमकी दी और वहां से फरार हो गया। तब थाने पहुंचकर महिला ने आप बीती बताई। इस आरोपी ने पहले भी एक आदिवासी लड़की के साथ बंदूक की नोक पर रेप किया था, जिसमें 3 महीने के लिए जेल में बंद भी था और जमानत पर छूट गया। आरोपी को पकड़ने के लिए एक टीम गठन किया गया है, जिसके बाद पुलिस को सूचना मिली कि आरोपी गांव में आया हुआ है। पुलिस ने घेराबंदी करके आरोपी को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया है। इस मामले को लेकर उप निरीक्षक संगीता काजले ने भी कुछ टिप्पणियां की है। उनका कहना है कि अगर पुलिस को उसके गांव आने की सूचना नहीं मिलती तो आरोपी मध्य प्रदेश से बाहर भागने का कामयाब होता। एक आदमी रेप करता है और उसको तुरंत जमानत मिल जाती है मात्र 3 महीने बाद, और वो फिर से रेप करता है। ये दिखाता है कि रेप को लोग कितना ज्यादा कॉमन समझने लगे हैं, इतना कि जमानत भी जल्दी मिल रही है और दोबारा वही चीज दोहराई जा रही है। खैर, अब आगे बढ़ते हैं। मुजफ्फरपुर में एक 15 साल के स्टूडेंट को गाड़ी से किडनैप किया और 5 लोगों ने उसके साथ रेप किया।
लड़की के पिता ने बताया कि उनकी बेटी की उम्र 15 साल की है और वो 10वीं की स्टूडेंट है। शाम के 4 बजे वो अपने साइकिल से कोचिंग जाने के लिए निकली थी। जब वो कोचिंग के लिए जा रही थी तब घर से ही कुछ दूरी पर बाइक सवार उसके साइकिल में ठोकर मार देते हैं और जब वो लड़की इस बात से नाराज होकर कुछ बोलती है तब दोनों बाइक सवार में और उस लड़की में बहस शुरू हो जाती है। उस वक्त बगल में एक बुलेरो गाड़ी खड़ी थी जिसमें 3 और लड़के थे। बात बढ़ने के बाद बुलेरो से तीनों लड़के उतरते हैं और उस लड़की को अंदर खींच लेते हैं। तब गाड़ी में बैठे लड़कों ने पहले लड़की का मुंह बांधा और उसे पास में स्थित पेट्रोल पंप के पास ले गए। दोनों बाइक सवार भी वहां पहुंचे। पंप के बगल में ही एक कंडर था जहां जिसमें वो लड़की को ले गए और उसे वहीं रखा और पांचों लड़कों ने बारी-बारी से लड़की के साथ रेप किया। रेप करने के बाद लड़कों का प्लान था लड़की का मर्डर करने का। उनके पास पिस्तल भी थी। जब वो हत्या की योजना बना रहे थे तो लड़की भागने में वहां से सफल रही। वहां से भागने के बाद लड़की सड़क के पास पहुंची थी और वहां मौजूद दुकानदार को अपने घर का पता और मोबाइल नंबर दिया, जिसके बाद लड़की के परिवार वाले वहां पहुंचे और उसे घर ले गए। खुद के साथ ये वारदात पेश आने से 15 साल की वो बच्ची बहुत डर गई थी, जिसके कारण वो किसी से बात भी नहीं कर रही थी। फिर कुछ समय बाद उसने आप बीती अपने घर वालों को बताई। पांचों में से 2 आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया गया है और 3 की तलाश अभी भी जारी है। बताया जा रहा है कि तीनों बालिग हैं। अब आप चाय की कप नीचे रख सकते हैं और वापस अपने काम पे जा सकते हैं, पर हमारा मकसद ये नहीं है। हमारा मकसद है आपके दिमाग में यह बात डालना कि हमारे देश की महिलाओं के साथ क्या हो रहा है। आगे इस शो में हम आपको रोज के सारे रेप केसेस के बारे में बताएंगे। इसी के साथ देखते रहिए इतना आम बात है और हमें YouTube पे सब्सक्राइब करें, Facebook पे लाइक करें और Twitter पे फॉलो करें। और अगर आप चाहते हैं कि इस तरह बेबाक अंदाज में पत्रकारिता करते रहे तो स्क्रीन पर दिख रही डिटेल्स पे डोनेशन दें। धन्यवाद।